हेलो क्रिकेटर्स, मेरा नाम कुणाल है। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे ajantha mendis के सारे वेरिएशन के बारे में कि वो अपनी बॉलिंग में कौन कौन से वेरिएशन यूज़ करते थे और अपनी बॉल को कैसे ग्रिप करते थे, कैसे डिलीवर करते थे। तो अगर आपको उनकी तरह बॉल करना है तो आप उनकी ग्रिप देख के, उनकी रनअप देख के, उनका एक्शन देख के अपनी बॉलिंग में इंप्लीमेंट कर सकते हैं और अपनी बॉलिंग को इंप्रूव कर सकते हैं। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम क्रिकेट से रिलेटेड ऐसी वीडियोज़ लाते रहते हैं। तो जो ajantha mendis है वो श्रीलंका का एक मिस्ट्री स्पिनर है, जो कि बहुत अच्छे स्पिनर थे अपने टाइम के। तो वो जो अपनी बॉलिंग में 5 तरह के वेरिएशन यूज़ करते थे, जिसमें उनका सबसे पहला था ऑफ ब्रेक, उसके बाद लेग ब्रेक, तीसरा तो उनका carrom ball, चौथा googly और पाँचवा जो उनका मेन था वो दूसरा। ये 5 इनके वेरिएशन थे जो अपनी बॉलिंग में यूज़ करते थे। तो एक एक करके मैं आपको इनके सारे वेरिएशन बताता हूँ कि वो अपनी बॉलिंग में कैसे ग्रिप करते थे, कैसे डिलीवर करते थे। तो सबसे पहले जो उनका वेरिएशन है वो उनका ऑफ ब्रेक। तो हर बॉलर की तरह उनका ऑफ ब्रेक भी बिल्कुल ऐसी, दो फिंगर में ऐसे ग्रिप रहता था, मिडल और इंडेक्स में दो उंगली ऐसी रहती थी और थंब ऐसे रहता था, और बॉल को ऐसे अपने इंडेक्स और थंब की मदद से ऐसे बॉल को ऐसे रोटेट कराते थे। तो आप देख सकते हैं बॉल ऐसे रोटेट होगी। तो उसके बाद अब क्या करते थे वो, जब बॉल ये डिलीवर करते थे तो हमेशा ये ध्यान रखते थे कि बॉल उनका हाथ जो है, उनका हाथ सीधा है, हाथ उनका सीधा है, और हमेशा ये ध्यान देते कि बॉल उनका ऊपर पड़े। तो ये इनका था ऑफ ब्रेक। उसके बाद जो उनका अगला था वो लेग ब्रेक था। तो जो उनका लेग ब्रेक था बिल्कुल सेम ऑफ ब्रेक की तरह इनका ग्रिप रहता था। और होता क्या है इसमें, ऑफ ब्रेक में रिस्ट ऐसे चलती है, वहीं लेग ब्रेक में रिस्ट ऐसे चलनी स्टार्ट हो जाती है। आप देखेंगे इसमें रिस्ट आपकी ऐसे चलेगी, ऐसे बॉल पिच होके लेग स्पिन की तरह मूव होती है। तो अब जो इनका तीसरा वेरिएशन है वो इनका carrom ball. जो carrom ball है, हर बॉलर की तरह इनका carrom ball भी बिल्कुल ऐसी, जैसे सुनील राणा ग्रिप करते हैं बिल्कुल सेम ऐसे ही बॉल को ऐसे अपने मिडल फिंगर से ऐसे ग्रिप करते हैं। आप अपने रिंग फिंगर से भी कर सकते हैं अगर आपको इससे करनी है। वो मेन अपना मिडल फिंगर से ग्रिप करते थे और आप देखते हैं सीम के अंदर ऐसे उंगली रखते थे। इसके बाद बॉल को ऐसे रोटेट कराते थे। तो आप देखेंगे बॉल इनकी अच्छी खासी बॉल मूव होती थी। और जब भी ये carrom ball डालते थे, ये जैसे सुनील राणा डालते हैं पीछे से आके, उस टाइम पे क्या करते थे, उस टाइम पे ये कभी भी ऐसा नहीं करते थे। ये हमेशा सामने से, आप इनके एक्शन में भी देखेंगे, ये सामने से बिल्कुल ऐसे दिखा के लाएंगे आपको carrom ball डालने जा रहा हूँ, उसके बाद ये बॉल डिलीवर करते थे। तो आप इनकी बॉलिंग का अंदाज़ा लगा सकते हैं इसी बात से कि वो सामने से ग्रिप दिखा के भी लाते थे, उसके बाद भी अच्छे से बॉल बैट्समैन को उन्होंने आउट किया है। तो आप देख सकते हैं कि ये दिखाने के बाद भी कि मैं carrom ball डालने वाला हूँ, उसके बाद भी ये विकेट ले लेते हैं। आज के टाइम पे क्या होता है, आज के टाइम पे सब अपनी ग्रिप दुबका के लाते हैं और उसके बाद बॉल डिलीवर करते हैं। तो ये उनकी एक खास बात थी कि वो सामने से दिखाने के बाद भी अच्छे से बैट्समैन को बीट करा देते थे। तो ये इनका था carrom ball. अब जो इनका चौथा बॉल है वो है googly. तो googly इनका और बॉलों के मुकाबले अलग था। googly में होता क्या है, आप बॉल को ऐसे ग्रिप करते हैं और रिस्ट आपकी ऐसे चलती है। उसके बाद आप बॉल को ऐसे बैक ऑफ the hand ऐसे, आपकी रिस्ट ऐसे चलती है।
तो बॉल आपकी अंदर की तरफ आती है। बट इनके केस में क्या था, जो इनका carrom ball था ऐसे, जो इनका carrom ball था ये ऐसे मूव करते थे। अब इनका googly कैसे काम करता था, इनका googly बिल्कुल ऐसी सेम इस ग्रिप में इनका googly ऊपर से ऐसे छूटता था, उंगली ऐसी चलती थी इनकी, तो बॉल अंदर की तरफ आता था। Googly इनका और बॉलों के मुकाबले अलग था, इसलिए बॉलर भी बहुत ज़्यादा अलग थे। अब जो इनका जो पांचवा वेरिएशन है वो इनका दूसरा बॉल। दूसरा बॉल में क्या होता है, बॉल आपकी ऐसे ग्रिप होती है। अगर आपको ये बॉल सीखनी है तो आप इनकी तरह सीख सकते हैं। बॉल इनकी ऐसे ग्रिप होती है, आपकी ये मिडल, आपकी इंडेक्स और मिडल फिंगर में बॉल ऐसी ग्रिप होती है, दो उंगली ऐसी रहेगी और थंब ऐसे रहेगा। ऑफ स्पिन में आपकी ग्रिप यूँ चलती है, यूँ। बट दूसरे केस में क्या होता है, जब आप बॉल डिलीवर करने आते हैं तो हाथ आपका ऐसे आता है। ऑफ स्पिन में आप ऐसे डिलीवर करते हैं और दूसरे में क्या होगा, हाथ आपका ऐसे आएगा, ऐसे। जो बॉल है आपके इस इंडेक्स फिंगर और थंब के बीच से ऐसे निकलेगी। जब आप ये बॉल डिलीवर कर देंगे तो आपकी ऐसे निकलेगी और ये बॉल एक लेग स्पिनर की तरह मूव होगी। ये जो बॉल काम करती है ये एक leg cutter की तरह काम करती है। leg cutter जितनी काम नहीं करेगी, लेकिन ये ऐसा करेगी कि लेग स्पिन की तरह मूव हो जाएगी। बैट्समैन क्या करेगा, जो बैट्समैन होगा वो ग्रिप देख के ये समझेगा कि एक ऑफ स्पिन है, बट जब ये बॉल ठप्पा खा के बाहर निकलेगी तो ये leg cutter काम करेगी, जिसमें अच्छे अच्छे बैट्समैन बीट हो जाते हैं। तो मैंने आपको ये पांचों वेरिएशन बता दिए। अगर आपको इनमें से कोई सा भी वेरिएशन सीखना है तो आप इनकी ग्रिप से इनकी बॉलिंग की प्रैक्टिस कर सकते हैं, उसके बाद अपनी बॉलिंग में इंप्लीमेंट कर सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.